हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Exam Guru चैनल में। इस वीडियो में हम जानेंगे क्यूबा के बारे में। Cuba ki rajdhani kya hai, इसका area कितना है, इसकी population कितनी है, इसकी GDP कितनी है, इसकी GDP per capita कितनी है, ये सारी जानकारी दोस्तों आपको इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। इसकी दोस्तों जो राजधानी है, capital है, वो है हवाना। हवाना इसकी capital है, राजधानी है। इसका area जो है वो एक लाख दस हज़ार स्क्वायर किलोमीटर का है। तो अंदाज़ा लगा सकते हैं इंडिया का जो area है वो बत्तीस लाख किलोमीटर स्क्वायर के आसपास है, तो उसके हिसाब से इसका area कितना होगा। जो इसकी population है, आबादी है, वो है ग्यारह मिलियन की, यानी कि एक करोड़ बारह लाख लोग जो है यहाँ पर रहते हैं। इनकी जो GDP है नॉमिनल टर्म में वो है एक सौ आठ बिलियन, यानी राष्ट्रीय आय इनकी एक सौ आठ बिलियन है नॉमिनल टर्म में। और पावर परचेजिंग प्रियोरिटी के हिसाब से जो इनकी GDP बनती है वो बनती है एक सौ चवालीस बिलियन की। और इनकी जो GDP per capita है नॉमिनल टर्म में वो है नौ हज़ार छह सौ तेईस अमेरिकी डॉलर जो है एक व्यक्ति यहाँ का कमाता है एक साल में। और GDP per capita PPP term में है बारह हज़ार आठ सौ तिरपन, ये दो हज़ार इक्कीस की एस्टिमेट है, तो अभी तो थोड़ी और बढ़ गई होगी यहाँ पर, ठीक है। तो इसका क्या मतलब होता है, जो नॉमिनल टर्म होती है इसका मतलब होता है जब अमेरिकी डॉलर के साथ इनकी करेंसी को डायरेक्टली एक्सचेंज किया जाएगा तो उसके बाद जो इनकी per capita निकल के आएगी वो होती है नॉमिनल टर्म की per capita. और जो per capita होती है पावर परचेजिंग, यानी कि जो इनकी करेंसी है उसकी जो पावर होती है, उसकी जो शक्ति होती है चीज़ों को खरीदने की, उस हिसाब से जो इनकी आय निकल के आती है एक व्यक्ति की एक साल की, वो होगी per capita of PPPP, ठीक है। तो अगर देखा जाए तो ये ज़्यादा अमीर देश नहीं है दोस्तों, क्योंकि किसी भी देश की जो per capita होती है वो बारह से तेरह हज़ार अमेरिकी डॉलर एक साल की होनी चाहिए कम से कम, उसके बाद ही जो है उसको एक विकसित देश माना जाता है। तो इसकी कम है, तो ये कह सकते हैं कि ये एक गरीब देश तो नहीं है क्योंकि उसके आसपास ही जो है इसकी per capita है। तो आप मान सकते हैं कि मिडल हायर इनकम का जो ये देश है। इसकी जो राजधानी है फ्लोरिडा जो से इसकी राजधानी हवाना है, ठीक है। फ्लोरिडा दोस्तों अमेरिका का एक स्टेट है, जैसे इंडिया में जो स्टेट होते हैं। फ्लोरिडा से लगभग 150 किलोमीटर की ओर दक्षिण में कैरेबियन सागर के पास ये देश स्थित है। देखिए जो इसका मैप है वो कहाँ पर है, ये तो है नॉर्थ अमेरिका, ये है यहाँ पर साउथ अमेरिका। तो बीच में जो ये छोटे छोटे देश हैं यहाँ पर, इनको जो है कैरेबियन देश या कैरेबियन कैरेबियन सागर में दोस्तों ये देश स्थित है, ठीक है। और जो क्यूबा है ये भी दोस्तों कैरेबियन सागर में ही है। बाकी अमेरिका और क्यूबा की जो है बनती नहीं है, क्योंकि क्यूबा जो है एक कम्युनिस्ट देश है और अमेरिका एक कैपिटलिस्ट है या डेमोक्रेटिक देश है, ठीक है। और जो इनका फ्लोरिडा स्टेट है दोस्तों उससे लगभग डेढ़ सौ किलोमीटर दूर दक्षिण में कैरेबियन सागर में ये देश स्थित है, ठीक है। और ये कैरेबियन का सबसे बड़ा द्वीप है, क्योंकि इसके चारों तरफ समुद्र है तो द्वीप होगा ये, ठीक है। इसके बाद आता है हेती, जो इसके बाद इस क्षेत्र का दूसरा सबसे अधिक आबादी वाला देश है।
हवाना इसकी राजधानी है और यहाँ पर जो है लगभग दो लाख लोग जो है, सॉरी दो मिलियन है, लगभग 21 लाख लोग जो है यहाँ पर रहते हैं। क्यूबा के अन्य शहर हैं सेंटियागो डी क्यूबा, कैमागुए, होलगुएस, ये सब जो है यहाँ के शहर हैं। होलगुइन। क्यूबा की जो अर्थव्यवस्था है दोस्तों वो पर्यटन के ऊपर, कृषि के ऊपर और चीनी के ऊपर ही आधारित है। पर्यटन अर्थव्यवस्था का सबसे बड़ा क्षेत्र है, सबसे ज़्यादा जो पैसा आता है इकोनॉमी में, GDP में, वो ट्रैवल या पर्यटन से आता है। इसके बाद जो है खेती, कृषि और इसके बाद चीनी का जो स्थान है वो आता है। जब यूरोपियन ने इसको जो है कॉलोनाइज किया था तो उस समय क्या किया था, ज़्यादातर जो कैरेबियन देश हैं वहाँ पर यूरोपियन ने चीनी का ही उत्पादन किया था, ठीक है। तो यहाँ का जो area है उसको साफ किया और चीनी का उत्पादन किया था। तो इसलिए जो कैरेबियन देश हैं ज़्यादातर यहाँ के साउथ अमेरिका के, उनमें चीनी का ही उत्पादन खेती में किया जाता है। क्यूबा एक प्रमुख पर्यटन देश है और समुद्र तटों और उपनिवेश वास्तुकला, संगीत के लिए काफ़ी जाना जाता है। क्यूबा की जो जनसंख्या है वो जातीय रूप से देखें तो अधिकांश आबादी जो है श्वेत है यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर जो है बाकी लोग भी हैं जो ब्लैक हैं, मुल्टो है, चीनी लोग जो है यहाँ पर एक माइनॉरिटी Population में रहते हैं। क्यूबा की जो आधिकारिक भाषा है वो है स्पेनिश और फ्रेंच, ठीक है। तो ज़्यादातर जो साउथ अमेरिका और जो लैटिन अमेरिका ये बीच के जो देश हैं जैसे मैक्सिको हो गया, तो इनकी स्पेनिश ही जो है ऑफिशियल लैंग्वेज मिलेगी। बाकी इंग्लिश और फ्रेंच जो है एडिशनल यहाँ पर लैंग्वेज मिल सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंच भी जो है इसकी एक ऑफिशियल लैंग्वेज है। क्यूबा दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ का एक भाग है। अमेरिकी राज्य के संगठन गुटनिरपेक्ष आंदोलन का ये एक सदस्य है। तो यही था दोस्तों क्यूबा देश के बारे में। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.